Welcome to HSSC Adda HSSC CET special. तो प्यारे बच्चों, जैसा कि सीईटी एग्जाम बिल्कुल नज़दीक है, उसको लेकर हमने एक सीरीज स्टार्ट की है, haryana GK MCQ series. HSSC previous paper GK previous paper Haryana GK paper number तीन आज हम पढ़ने वाले हैं। दो पेपर ऑलरेडी हम haryana gk के पढ़ चुके हैं और जो पेपर है प्यारे बच्चों, जिस पेपर को आज हम एनालाइज करेंगे वो है Craft Instructor advertisement बारह दो हज़ार उन्नीस, कैटेगरी नंबर तिरसठ इकहत्तर नब्बे, पच्चीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को ये पेपर हुआ था, जो एचएसएससी ने बिल्कुल लास्ट में एग्जाम लिए से उनमें से एक पेपर है। इसकी पीडीएफ यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो HSSC Adda Telegram पर जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। इसका जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और प्यारे बच्चों, इसके अलावा इस प्लेलिस्ट, इसकी जो प्लेलिस्ट है, इससे पहले दो क्लासेज हो चुकी हैं, ये है क्लास नंबर तीन। तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से जाकर आप इसकी दूसरी वीडियोज़ को देख सकते हो। आज की वीडियो का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पानीपत में काबुली बाग मस्जिद का निर्माण किस सम्राट ने करवाया था? अकबर, हुमायूं, बाबर या फिर शाहजहां? तो प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, बाबर ने जो है काबुली बाग मस्जिद का पानीपत जिले के अंदर निर्माण करवाया था। और पानीपत के पहला युद्ध जो 1526 में हुआ था, उसके, उसमें विजय के बाद, उसमें जीत दर्ज करने के बाद जो है काबुली बाग मस्जिद का निर्माण बाबर ने करवाया था। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। आज की वीडियो का हमारा दूसरा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से, एक मिनट, निम्न में से किसने सबसे कम अवधि के लिए हरियाणा के राज्यपाल के रूप में कार्य किया? धर्मवीर, जो कि हरियाणा के पहले क्या थे प्यारे बच्चों, राज्यपाल थे, बी एन चक्रवर्ती, रणजीत सिंह नरूला या फिर जयसुखलाल हाथी। और बी एन चक्रवर्ती जो है प्यारे बच्चों, इनका जो कार्यकाल था वो सबसे लंबा कार्यकाल था राज्यपाल के तौर पर हरियाणा के अंदर। बात आती है रणजीत सिंह नरूला की, तो इनका जो कार्यकाल था वो सबसे कम कार्यकाल था और ये लगभग पाँच महीने का इनका कार्यकाल रहा। उन्नीस सौ छिहत्तर के आसपास इनका कार्यकाल था और ये तीसरे नंबर के हरियाणा के राज्यपाल बने थे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसी तरह से हम लगभग सभी क्वेश्चंस को डिटेल से पढ़ेंगे, उनके बारे में जो एक्स्ट्रा जानकारी हो सकती है वो जानकारी आपको मैं उपलब्ध करवाता हूँ। गुरुद्वारा नाडा साहिब हरियाणा के किस जिले में स्थित है? कैथल, जींद, पंचकुला या फिर महेंद्रगढ़। तो प्यारे बच्चों, जो गुरुद्वारा नाडा साहिब है वो पंचकुला जिले के अंदर जो है स्थित है और बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध ये गुरुद्वारा है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, आमतौर पर अगस्त और सितंबर के महीने में पूरे हरियाणा में कौन सा धार्मिक त्योहार मनाया जाता है और यह सर्प पूजा से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, बहुत ज़्यादा पेपर के अंदर जो है यह क्वेश्चन रिपीट होता है। गुगानवमी, सलोनी, इसके अलावा हमारे जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं शिवाजी मेला या फिर भीमेश्वरी मेला। तो प्यारे बच्चों हमारा जो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर वो हो जाएगा गुगा नवमी का मेला, जो सितंबर, अगस्त और सितंबर के महीने में तो मनाया जाता है। और प्यारे बच्चों यहाँ पर सांपों की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि गायों की रक्षा के लिए सांपों की पूजा यहाँ पर की जाती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, हरियाणा के खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामले विभाग के मंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर, दुष्यंत चौटाला, जयप्रकाश दलाल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन छोड़ता हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन क्या होते हैं प्यारे बच्चों, जब भी इलेक्शन होता है या फिर मंत्रियों के विभागों का आवंटन होता है तो इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर हमेशा चेंज होते रहते हैं। तो वर्तमान में कौन है, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो उसमें कौन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में लहरदार रेतीले मैदान कहाँ पर पाए जाते हैं? ऑप्शन है गुरुग्राम, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ और आगे दिया हुआ है यह सभी। तो प्यारे बच्चों हरियाणा में जो लहरदार रेतीले मैदान है, हरियाणा की जो राजस्थान से लगी हुई पट्टी है, यानी कि पश्चिमी हरियाणा, पश्चिमी दक्षिणी हरियाणा हम जिसको कह सकते हैं, गुरुग्राम, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, ये सभी जिले इसके अंदर आते हैं। इसके अलावा सिरसा जिला भी ऑप्शन में आ जाए तो भी क्वेश्चन का आंसर यही रहेगा। यह सभी जिले जो हैं इन्हें रेतीले मैदान इनमें पाए जाते हैं, जो राजस्थान से लगा हुआ एरिया हरियाणा का है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो है, निम्न में से किस नृत्य शैली में महिलाएं कभी-कभी पूरे विवाह समारोह की नकल करती हैं? ये भी बहुत ज़्यादा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डफ नृत्य, फाग नृत्य, खोड़िया नृत्य या फिर लूर नृत्य। तो प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा उसने क्या कहा है, पूरे विवाह की नकल करती हैं, यानी कि एक दूल्हे का वेश धारण करती है, एक दुल्हन का वेश धारण करती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, खोड़िया नृत्य। इसके अलावा अगर मैं बात करूं डफ नृत्य की, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट नृत्य है। उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर, 1969 के अंदर गणतंत्र दिवस की परेड में इसको शामिल किया गया था, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन बनता है। इसके अलावा प्यारे बच्चों फाग नृत्य है, ये होली के अवसर पर किया जाता है। साथ ही प्यारे बच्चों लूर नृत्य है, ये भी इंपॉर्टेंट है, होली के अवसर पर ही इस नृत्य का भी आयोजन किया जाता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
इसके अलावा प्यारे बच्चों, आप ये थंबनेल देख रहे हो, haryana GK महामैराथन 2022 HSSC द्वारा 2015 से 21 तक haryana GK के 5000 प्लस एमसीक्यू की एक वीडियो मैंने बनाई हुई है और ये वीडियो आपकी लगभग 8 घंटे के आसपास, 8-10 घंटे के आसपास ये वीडियो है। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप HSSC मैराथन जो है प्लेलिस्ट में जाकर इसको देख सकते हो। और प्यारे बच्चों, इसके अंदर आपके 2015 से 2021 तक के लगभग लगभग इम्पोर्टेंट के इम्पोर्टेंट सारे क्वेश्चंस जो है एक ही वीडियो में आपको देखने को मिल जाएंगे। उन्हीं क्वेश्चंस को हम इन वीडियोस में पढ़ रहे हैं, इसमें उनको एनालाइज बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से किया जा रहा है और उस वीडियो में थोड़ा सा फास्ट तरीके से इनको पढ़ाया गया है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है, हरियाणा की किस पंचायत को नानाजी देशमुख गौरव ग्राम सभा पुरस्कार मिला? तो प्यारे बच्चों, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन होता है और यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इनके अलावा वर्तमान में बताना है कि आपको 2022 में किस ग्राम पंचायत को जो है नानाजी देशमुख पुरस्कार मिला है। इसके लिए आप मेरी करंट अफेयर्स की वीडियो मैं मंथली हरियाणा हर महीने के एंड में, यानी कि 1 या 2 तारीख तक, जैसे कि अभी जुलाई महीना चल रहा है तो जून के करंट अफेयर्स आपको मिल चुके हैं। सेलेक्टेड क्वेश्चंस की वीडियो है, प्लेलिस्ट है, वो जाकर आप लोग चेक कर सकते हो, जहां पर आपको हरियाणा करंट अफेयर्स के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक ही वीडियो में मिलेंगे और मंथली करंट अफेयर की वीडियो होती है और उनकी पीडीएफ भी फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पर मिलती है, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महेंद्रगढ़ शहर को पहले डैश के रूप में जाना जाता था। तो महेंद्रगढ़ का पुराना नाम जानना चाहता है, कनौद, सैरिस्का, खोखराकोट या फिर नन ऑफ these. तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा कनौद। महेंद्रगढ़ का जो पुराना नाम है प्यारे बच्चों वो क्या है? कनौद। सैरिस्का जो है प्यारे बच्चों ये सिरसा का पुराना नाम है। सिरसा को पहले किस नाम से जाना जाता था? सैरिस्का। अब बात आती है खोखराकोट की, तो खोखराकोट रोहतक के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 78। इसमें क्या दिया हुआ है? हरियाणा में सबसे अधिक वन क्षेत्र किस जिले में है? तो हर किसी को इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए, सबसे अधिक वन हरियाणा के किस जिले में पाए जाते हैं? करनाल, कुरुक्षेत्र, पंचकुला या फिर फरीदाबाद। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? पंचकुला जिले के अंदर हरियाणा में सर्वाधिक वन पाए जाते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो प्यारे बच्चों, मैंने अभी आपको हरियाणा की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की एक मैराथन क्लास के बारे में बताया था। उससे पहले HSSC previous paper math 2015 से 2021 12 घंटे की महा मैराथन क्लास है प्यारे बच्चों। इसमें HSSC के प्रीवियस ईयर के हर पेपर के सेलेक्टेड क्वेश्चंस को ऐड किया गया है और ज़बरदस्त वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इस वीडियो को आप ज़रूर देखें।
साथ ही यदि इसकी पीडीएफ आप लेना चाहते हो तो दिसंबर 2021 तक जितने भी एचएसएससी ने क्वेश्चंस पूछे हैं उनमें से साढ़े सात सौ प्लस क्वेश्चंस विद सॉल्यूशन, जो अच्छे क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में आने लायक होते हैं, उनको सेलेक्ट करके ये पीडीएफ तैयार की गई है। इसमें आपको उनासी अठासी दस चौदह बारह ये नंबर है, इस पर पेमेंट करके व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट शेयर करके इस पीडीएफ को आप परचेज कर सकते हो। और इस पीडीएफ को परचेज करने के बाद आपको किसी किताब या किसी टेस्ट सीरीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की मैथ्स की बात की जाए तो अगर पेपर में दस क्वेश्चन मैथ के आते हैं तो मिनिमम आठ क्वेश्चन जो है इस पीडीएफ में से हमेशा आते हैं। ये तजुर्बा है, अभी तक बच्चों ने जितने एग्जाम दिए हैं, चाहे वो हरियाणा पुलिस का एग्जाम दिया हो, चाहे वो क्लर्क का एग्जाम दिया हो, उन बच्चों का। अब बढ़ते हैं आगे। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ सत्तर। तो प्यारे बच्चों, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ये हिसार जिले के अंदर है और इसकी जो स्थापना प्यारे बच्चों वो उन्नीस सौ सत्तर में हुई थी। और प्यारे बच्चों, स्टार्टिंग में जब इसकी जो स्थापना की गई थी वो पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंतर्गत ये आता था, बाद में इसको एक स्वतंत्र निकाय घोषित कर दिया गया था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। परिवहन विभाग से क्वेश्चन आया है, हरियाणा की सीएनजी बस सेवा कौन सी है? हरियाणा उदय, हरियाणा विकास, हरियाणा चलो, हरियाणा सारथी। तो हरियाणा में सीएनजी, सीएनजी यानी कि कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस से चलने वाली बस सेवा कौन सी है प्यारे बच्चों? तो ये हरियाणा उदय बस आई थी, वर्तमान में तो देखने को नहीं मिलती हैं और ये कम से कम भी पंद्रह साल पहले आई होंगी जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, क्योंकि मैंने बहुत पहले इन बसों को देखा था, इसमें ट्रैवल किया था। लेकिन वर्तमान में हरियाणा उदय की बस देखने में नहीं मिलती है। और इसके बाद एक हरियाणा गौरव की बस भी आई थी, तो उसकी भी जानकारी आपको होनी चाहिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है, एनर्जी विभाग से क्वेश्चन आया है प्यारे बच्चों। निम्नलिखित में से कौन सा हरियाणा का सबसे बड़ा विद्युत संयंत्र है? वेरी गुड क्वेश्चन और बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। यमुनानगर विद्युत संयंत्र, पानीपत विद्युत संयंत्र, राजीव गांधी विद्युत संयंत्र या फिर डब्ल्यू वाई सी हाइडल विद्युत संयंत्र। तो प्यारे बच्चों, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो होगा सी ऑप्शन, राजीव गांधी विद्युत संयंत्र जो है हरियाणा का सबसे बड़ा विद्युत संयंत्र है और ये खेदड़ गांव हिसार जिले के अंदर जो है आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, हरियाणा में कितने दिनों के भीतर जन्म और मृत्यु का पंजीकरण करवाना अनिवार्य है?
दस दिन, इक्कीस दिन, पच्चीस दिन या फिर तीस दिन। तो इसका जो राइट आंसर होगा प्यारे बच्चों वो होगा बी ऑप्शन, इक्कीस दिन। ये नॉर्मल क्वेश्चन है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी का ये क्वेश्चन है, क्योंकि किसी भी बच्चे का जन्म होता है या फिर परिवार में किसी की मृत्यु होती है तो 21 दिनों के अंदर उसका रजिस्ट्रेशन करवाना जो है वो ज़रूरी है। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता है, उसके लिए फिर इधर उधर के चक्कर काटने पड़ते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको नॉर्मल लाइफ के लिए भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 83, अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री का जन्म कहाँ हुआ था? सिरसा, जींद, नूंह या फिर भिवानी। तो प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है डी ऑप्शन, भिवानी जिले के अंदर अरविंद केजरीवाल का जो है जन्म हुआ था और ये वर्तमान में भी दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो फिर से हमारा बिजली विभाग से क्वेश्चन आया है। HPGCL यानी कि Haryana power generation corporation limited का कॉरपोरेट कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो प्यारे बच्चों HPGCL का कार्यालय ये पूछना चाहता है कहाँ पर है? पंचकुला, रोहतक, गुरुग्राम या फिर महेंद्रगढ़। तो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, पंचकुला जिले के अंदर आपको देखने को मिलेगा HPGCL का कार्यालय यानी कि हेड ऑफिस। इसकी जो स्थापना हुई थी प्यारे बच्चों वो हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में और इसने जो कार्य स्टार्ट किया था वो किया था 1998 यानी कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अंतर्गत हमारे दो विभाग आते हैं, एक UHBVN और एक DHVVN। इनसे जुड़ी हुई कुछ भर्तियां हुई थी कोरोना काल से पहले 2020 के आसपास, उनमें बहुत ज़्यादा धांधलेबाजी देखने को मिली थी। बच्चों ने 90 से 90 नंबर जो स्कोर किए थे, ऑनलाइन वो पेपर हुए थे, तो इन विभागों में भर्ती हुई थी और सबको पता है कि कितने करप्ट हैं, कैसे ये विभाग हैं, इनके ऊपर ज़्यादा लंबी चर्चा मैं नहीं करना चाहूँगा। इसका जो हेड ऑफिस है प्यारे बच्चों वो है UHBVN का पंचकुला में है। और अगर D DHVVN की बात करेगा, दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम, इसका जो हेड ऑफिस है वो है हिसार जिले के अंदर। ये इंपॉर्टेंट बात है, आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो HSSC Computer 2015 से 2021। HSSC के द्वारा किसी भी तरह के क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आते हैं किसी भी टॉपिक के, उसकी मैराथन क्लास आपको सेपरेट HSSC Adda YouTube channel पर आपको 100% मिलेगी। कंप्यूटर के 1000 प्लस MCQ questions मैंने करवाए हैं एक वीडियो के अंदर, और वो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। इसकी Pdf है। आज तक HSSC ने जितने भी हरी HSSC ने कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे हैं, यानी कि 900 प्लस क्वेश्चंस बनते हैं 2015 से दिसंबर 2021 तक।
एक ही पीडीएफ के अंदर मैंने उन क्वेश्चंस को ऐड किया है, बाइलिंगुअल है, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएंगे। तीस रुपये इसकी कॉस्ट होगी। उनासी अठासी दस चौदह बारह इस नंबर पर पेमेंट करके आप इस पीडीएफ को भी परचेज कर सकते हो। मैथ और कंप्यूटर दोनों पीडीएफ पेड हैं। इसके अलावा बाकी सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। यदि इन दोनों पीडीएफ को आप एक साथ परचेज करोगे तो पचास रुपये में आपको मिल जाएंगे, यानी कि टेन रुपये का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। प्यारे बच्चों, पीडीएफ के अंदर कंटेंट इतना ज़बरदस्त है, प्रीवियस ईयर का सारा कंटेंट एक पीडीएफ, दो पीडीएफ है ये, एक में कंप्यूटर और एक में मैथ, आपका पूरा कवर हो जाता है और आपको कहीं से कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको ऑब्जर्वेशन मिलती है कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस आपको जो है देखने को मिलेंगे। तो इन पीडीएफ को ज़रूर परचेज कर लेना प्यारे बच्चों, इंपॉर्टेंट है आपके आगामी एग्जाम के लिए। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के राज्य कवि के रूप में किसे नामित किया गया था? उदय भानु हंस, सुरेंद्र पंडित, हाली पानीपत या फिर पंडित लक्ष्मी चंद। तो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, उदय भानु हंस हरियाणा के राज्य कवि के रूप में इनको जाना जाता है। पंडित लक्ष्मी चंद हरियाणा के सूर्य कवि हैं। अल्ताफ हुसैन हाली का संबंध पानीपत जिले से है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भिवानी जिले के अंदर बॉक्सिंग क्लब के संस्थापक कौन है? जगदीश सिंह, विजेंद्र सिंह, मनोज कुमार या फिर जसमीत कौर। तो प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा A option, master Jagdish Singh Bhiwani boxing club club के संस्थापक सदस्य थे और विजेंद्र सिंह जो है इसी क्लब से निकलकर आए थे जिन्होंने ओलंपिक में पदक हासिल किया था। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, हरियाणा में कितनी पंचायत समितियां हैं, यानी कि ब्लॉक समितियां हरियाणा में जानना चाहता है वो कितनी हैं? वेरी गुड क्वेश्चन प्यारे बच्चों, छः हैं, बाईस हैं, सात हज़ार छः सौ बावन है या फिर एक सौ छब्बीस है। छः हरियाणा के अंदर क्या है? डिवीजन है, मंडल है। बाईस हरियाणा के अंदर जिले हैं, सात हज़ार छः सौ बावन हरियाणा के अंदर गांव हैं, लेकिन उनमें ग्राम पंचायत सभी में नहीं है। बात आती है एक सौ छब्बीस की, तो ये हरियाणा में ब्लॉक समितियां उस टाइम पर थी। ये क्वेश्चन हालांकि काफ़ी पुराना है, पुराना डाटा दिया गया है, आपको नए डाटा से जुड़े रहना चाहिए। अगर मैं जुलाई 2022 तक की बात करता हूं तो हरियाणा के अंदर जो ब्लॉक समितियों की संख्या है वो है एक सौ बयालीस। ये बात आपको याद रखनी है। हो सकता है जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो ये आंकड़ा जो है चेंज हो गया होगा। तो करंट में इस तरह के क्वेश्चंस के साथ जुड़े रहना चाहिए, जिसके लिए आप हरियाणा करंट अफेयर्स की video HSSC Adda YouTube channel पर मंथली आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं। उन वीडियोज़ को ज़रूर देखें। उनका जो पीडीएफ होती है वो आपको टेलीग्राम पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी।
हमारा जो अगला क्वेश्चन है, हादी ए हरियाणा के नाम से किसे जाना जाता है? शेख मोहम्मद तुर्क, सूफी संत शाह गुलाम जिलानी, शाह मोहम्मद रमजान या फिर नन ऑफ these. तो अगर बात की जाती है हादी ए हरियाणा की तो प्यारे बच्चों सी ऑप्शन शाह मोहम्मद रमजान इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने जो रचना की है उसका नाम है अकायदे अजीम। बात आती है शेख मोहम्मद तुर्क, तो प्यारे बच्चों इनको माना जाता है प्रथम सूफी संत हरियाणा के। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हरियाणा में जल परीक्षण प्रयोगशाला वैन कब शुरू की गई थी? तो ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा 2020। क्वेश्चन नंबर 90, ज्योतिसर किसके लिए प्रसिद्ध है? मार्कंडेय तीर्थ, भगवत गीता, ब्रह्मकुंड या फिर रामायण। तो प्यारे बच्चों ज्योतिसर का संबंध किससे है? महाभारत से है। और महाभारत में भगवत गीता का जन्म स्थान जो है वो किसको माना गया है? ज्योतिसर कुरुक्षेत्र को माना गया है। तो प्यारे बच्चों आज की वीडियो में ये क्वेश्चंस जो पेपर मैंने बताया आपको क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर का, इसमें haryana GK के इतने ही क्वेश्चन आए थे और इनकी डिटेल से जानकारी हमने हासिल की है, डिटेल के साथ इनको एनालाइज किया है। इसी तरह ये क्लासेज आपकी जारी रहेंगी और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और ये कुछ सोशल मीडिया की जानकारियाँ, HSSC Adda YouTube चैनल आप सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही प्यारे बच्चों टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें, फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ और बच्चों का डिस्कशन यहाँ पर हमेशा अवेलेबल रहता है। उनासी अठासी दस चौदह बारह ये व्हाट्सएप नंबर है, अगर आपका कोई डाउट है तो यहाँ पर आप मेरे पास व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो। अगर आप मेरे साथ Instagram पर जुड़ना चाहते हो तो at the rate Pardeep Sehrawat maths मुझे फॉलो कर सकते हो। और साथ ही अपनी कोई जानकारी मुझसे पूछना चाहते हो तो <clears throat> सॉरी Instagram पर आप क्वेश्चन मेरे पास अपना भेज सकते हो। तो प्यारे बच्चों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, नेक्स्ट पेपर के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय किसान।